नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। हम लोग NIOS की माध्यमिक कक्षा यानी हाई स्कूल का अर्थशास्त्र विषय पढ़ रहे हैं। इस विषय के अंतर्गत हम लोग मॉड्यूल सात पर हैं, जिसका कि शीर्षक है भारतीय अर्थव्यवस्था। तो इस मॉड्यूल के अंतर्गत हम लोग जो पाठ पढ़ रहे हैं वो है अध्याय बीस, जिसका कि शीर्षक है भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक पहलू। तो पिछले जो अध्याय था उसमें हमने बात की थी कि किस प्रकार से प्राथमिक क्षेत्रक, dwitiyak kshetrak और तृतीयक क्षेत्रक होते हैं, और उसमें भी हमने प्राथमिक क्षेत्रक और dwitiyak kshetrak के जो महत्व है उसके बारे में भी जान लिया था। तो आज हम लोग तृतीयक क्षेत्र की बात करेंगे, उसका क्या योगदान है, क्या उसका महत्व है भारत की अर्थव्यवस्था के प्रति, उसके बारे में हम जानेंगे। तो आज का जो अध्याय है उसको प्रारंभ करने से पहले मैं आप लोगों के साथ अपना व्हाट्सएप नंबर एक बार फिर शेयर करूंगा, जो कि है seven eight nine five eight six zero seven five seven. आप लोग हमको इस व्हाट्सएप नंबर पर इस पाठ से संबंधित या इस विषय से संबंधित या किसी अन्य विषय से संबंधित कोई भी आपकी परेशानी है तो आप हम हमारे साथ इस नंबर पर शेयर कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप लोग अपने जो दोस्त हैं, अपने जो परिचित हैं, उन लोगों के साथ जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हैं, उनके साथ हमारे इन वीडियोस को और हमारे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो आइए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। एक बार रिकैप कर लेते हैं। पिछले जो अध्याय था उसमें हमने देखा, जो पिछला भाग था वीडियो का, उसमें हमने देखा कि हमने पढ़ा लोगों के द्वारा अपनाए जाने वाले व्यवसायों के प्रकार के बारे में, जो कि तीन प्रकार के थे, प्राथमिक क्षेत्रक, dwitiyak kshetrak और तृतीयक क्षेत्रक। मतलब जो लोग व्यवसाय करते हैं वो इन तीन क्षेत्रकों में से किसी न किसी एक के अंतर्गत आता है। इसको primary sector, secondary sector और tertiary sector बोलते हैं। इसके पश्चात हमने जो primary sector है या प्राथमिक क्षेत्रक है उसकी भूमिका और उसका महत्व के बारे में जाना था, और फिर इसी प्रकार से dwitiyak kshetrak की भूमिका और उसके महत्व के बारे में जाना। फिर हमने पढ़ा था कि तृतीयक क्षेत्र क्या होता है, तृतीयक क्षेत्र के बारे में, और तृतीयक क्षेत्र को हम सेवा क्षेत्र भी बोलते हैं, मतलब जो tertiary sector है उसको हम service sector भी कहते हैं, जिसमें बहुत सारी सेवाएं प्रदान की जाती हैं, जैसे व्यापार, होटल, जनपालन, गृह, परिवहन, संग्रहण तथा संचार, वित्तीय सेवाएं जैसे बैंकिंग, बीमा आदि, स्थावर संपदा यानी कि रियल स्टेट जैसे प्रॉपर्टी का लेन देन जो करते हैं, तथा व्यावसायिक सेवाएं और लोक प्रशासन। तो ये सारी सेवाएं तृतीयक क्षेत्र यानी कि service sector के अंतर्गत आती हैं। इसके पश्चात आज हम जो पढ़ेंगे वो है सेवा क्षेत्र की भूमिका तथा महत्व। आज हम ये जानेंगे कि जो service sector है उसका जो भारत की इकोनॉमी है, जो भारत की अर्थव्यवस्था है, उसमें क्या योगदान है, ठीक है ना, उसकी क्या भूमिका है, किस प्रकार से जो service sector है वो भारतीय इकोनॉमी के लिए महत्वपूर्ण है।
तो भारत में जो सेवा क्षेत्रक है इसका प्रसार बहुत तेजी से हो रहा है। जो सबसे ज़्यादा फैल रहा है, सबसे ज़्यादा जो चल रहा है वो service sector है, ठीक है ना, जो कि बहुत बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार भी दे रहा है और बड़ी बड़ी मात्रा में राष्ट्रीय आय में योगदान भी कर रहा। सेवाओं के अभाव में अर्थव्यवस्था के जी, में जीवन के बारे में सोचना भी कठिन है, क्योंकि आजकल आपके भी जीवन में और मेरे भी जीवन में, हम लोगों के जीवन में जो सेवाएँ हैं, जो सर्विसेज हैं, उनका एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान हो गया है। हम कई प्रकार से परिवहन सेवाएँ हों, चाहे होटल की सेवाएँ हों, चाहे खाने पीने के संबंध में रेस्टोरेंट की सेवाएँ हों, चाहे हम लोगों का जो बैंक के साथ जो लेन देन होता है वो वाली सेवाएँ हों, ठीक है ना, या हम लोग अभी मैं आपके साथ बात कर पा रहा हूँ, ठीक है ना, अपना मोबाइल के डेटा का उपयोग करके, तो ये सारी जो सेवाएँ हैं ये हमारे अर्थव्यवस्था में, हमारे जीवन में, ठीक है ना, बहुत एक महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं। और जो हम सेवा क्षेत्रक हैं उसका योगदान अगर देखें तो हम जो जो हम बात करेंगे किस प्रकार से ये भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए महत्वपूर्ण है, तो हम एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे सेवा क्षेत्र का राष्ट्रीय आय में क्या योगदान है, फिर हम जानेंगे कि रोजगार प्रदान करने में इसका क्या योगदान है, फिर हम देखेंगे कि विदेशों से जो धन आता है, वो जो कोष, जो विदेशी कोष है, उसको आकर्षित करने में क्या योगदान है, और निर्यातों में यानी कि एक्सपोर्ट में सेवा क्षेत्र यानी कि service sector का क्या कंट्रीब्यूशन है या योगदान है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं सेवा क्षेत्र का राष्ट्रीय आय में तीन क्षेत्रकों अर्थात कृषि, उद्योग तथा सेवा क्षेत्र यानी कि प्राइमरी, secondary और tertiary sector में सेवा क्षेत्रक ने यानी कि service sector ने भारत की राष्ट्रीय आय में सबसे अधिक योगदान दिया है। आप देखेंगे इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं कि लगभग लगभग पचपन दशमलव दो प्रतिशत जो योगदान है वो service sector से आया है, ठीक है ना। ये जो सबसे लास्ट में आपको फिगर दिखाई दे रही है जिसमें कि व्यापार यानी कि होटल इन सबसे जो आया है वो आया है सोलह दशमलव तीन, ऐसे ही परिवहन से जो आया है वो आया है सात दशमलव आठ, ऐसे ही वित्त यानी कि बैंक वगैरह जो होते हैं, रियल एस्टेट, बैंक, व्यवसाय, इन सबसे आया है लगभग लगभग सोलह दशमलव सात, समुदाय, सामाजिक तथा अन्य जो सेक्टर होता है उससे आया है चौदह दशमलव चार, ठीक है ना। सबसे ज़्यादा इसमें वित्त वाले जो सेक्टर है, वित्त वाले जो काम होते हैं, उसके अंतर्गत सेवा क्षेत्र में सबसे ज़्यादा योगदान वित्त वाले जो क्षेत्र, जो सर्विसेज हैं, जो सेवाएं हैं, उनका रहा है। और कुल मिला के जो सेवा क्षेत्रक है वो राष्ट्रीय आय में पचपन दशमलव दो प्रतिशत का योगदान करता है, ठीक है ना। यानी कि अगर भारत हमारा जो है कुल मिला के सौ रुपये कमा रहा है पूरा इंडिया, तो उसमें से पचपन रुपये जो प्रोवाइड कर रहा है वो कौन कर रहा है, सर्विस है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से सबसे ज़्यादा जो कंट्रीब्यूशन है वो कौन दे रहा है, सेवा क्षेत्र। तो आप खुद समझ सकते हैं कि कितना महत्वपूर्ण स्थान है service sector का हमारी इकोनॉमी में, क्योंकि इतना बड़ा राष्ट्रीय आय में योगदान कोई और सेक्टर नहीं दे पा रहा है।
अगला है सेवा क्षेत्र का रोजगार प्रदान करने में योगदान। तो सेवा क्षेत्र किस प्रकार से रोजगार प्रदान करने में योगदान दे रहा है? लगभग लगभग तीस प्रतिशत योग जो रोजगार है वो इस क्षेत्र से प्राप्त होता है। 2009-10 में देश में कुल रोजगार स्तर के उनतीस दशमलव चार प्रतिशत को इस क्षेत्र में रोजगार प्राप्त हुआ है। मतलब उनको इस सेक्टर में जो जॉब है वो मिली है। service sector में जॉब बहुत ज़्यादा मिलती है। आगे आने वाले समय में इस आंकड़े में और वृद्धि होने वाली है। इसका मुख्य कारण है कि भारत में प्रत्येक वर्ष शिक्षित लोगों की संख्या में वृद्धि हो रही है, ठीक है ना। तो बड़ी जो लोग हैं, जो शिक्षित लोगों की संख्या है वो धीरे धीरे बढ़ रही है, ठीक है। और शिक्षित लोगों की जो संख्या बढ़ रही है और शिक्षित लोग जो हैं वो जब जैसे लोग शिक्षा ले लेते हैं, अगर गाँव में भी हैं, शिक्षा लेने के बाद आपने देखा होगा कि जो प्राथमिक क्षेत्र है यानी कि कृषि है, उसमें ना लगकर वो किसी प्रकार के जो सेवा वाला क्षेत्र है उस उसमें काम करने के लिए गाँव से शहर की ओर आ जाते हैं। तो शिक्षित लोगों की संख्या बढ़ रही है, इसीलिए सेवा क्षेत्र में जो रोजगार हैं वो भी बढ़ रहे हैं। मजदूरी और वेतन के संबंध में जो सेवा क्षेत्रक होता है वो कृषि क्षेत्र यानी कि primary sector के मुकाबले अधिक भुगतान करता है, ठीक है ना। प्राथमिक क्षेत्र जिसको यानी कि primary sector जिसको एग्रीकल्चर सेक्टर भी बोलते हैं, उसकी अपेक्षा जो service sector है उसमें सैलरी भी ज़्यादा है, ठीक है ना, और उसमें जो वैसे मजदूरी होती है वो भी ज़्यादा। अब अगला है वो जो पॉइंट है वो है विदेशों से कोषों को आकर्षित करने में योगदान। मतलब जो विदेशों से पैसा आता है, जो इन्वेस्टमेंट आता है, जो निवेश आता है, उसको किस प्रकार से जो सेवा क्षेत्रक है वो बढ़ा रहा है। भारत के सेवा क्षेत्र के विकास को देखकर, जैसे लोगों ने देखा कि हमारे यहाँ के जो सेवा क्षेत्र है, जो service sector है, उसका विकास हो रहा है, उसका डेवलपमेंट हो रहा है, उसमें ग्रोथ बहुत तेज़ी से आ रही है, उसका देखकर विदेशों से लोग लाभ कमाने के लिए इस क्षेत्र में अधिक धन निवेश करने में अपनी रुचि प्रदर्शित कर रहे हैं। लोग पैसा लगा रहे हैं किस सेक्टर में? service sector में। बैंकिंग, बीमा, व्यापार, परिवहन, होटल सेवाओं, इन सब में संयुक्त रूप से लगभग लगभग एक लाख अठारह हजार करोड़ रुपए से अधिक प्रत्यक्ष निवेश के रूप में विदेशों से आकर्षित किए हैं। कौन से? ये ये 2009-10 का आंकड़े आपके जो किताब में दिए हैं वो 2009-10 के आंकड़े हैं, ठीक है ना। तो आपको यही याद करना होगा और यही लिखना होगा जो आपकी किताब में लिखा है। तो लगभग लगभग आप देख सकते हैं एक लाख अठारह हजार करोड़ रुपए विदेशी कंपनियों ने यहाँ पर निवेश किए हैं, ठीक है ना। कैसा निवेश किया है? प्रत्यक्ष निवेश किया है। एक अप्रत्यक्ष निवेश होता है जो इनडायरेक्ट होता है, जो कि सीधे पैसा नहीं लगाया जाता है। एक होता है डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ठीक है, जिसको एफडीआई बोलते हैं। तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के रूप में लगभग लगभग एक लाख अठारह हजार करोड़ रुपए जो विदेशी कंपनियां हैं उन्होंने लगाया है। किन किन सेवाओं में? बैंकिंग, बीमा, व्यापार, परिवहन, होटल आदि सेवाओं में, ठीक है ना। हाल में जो भारत है उसमें कंप्यूटर सेवाओं में भी कई गुना वृद्धि हुई है, ठीक है ना। इसमें सैंतालीस हजार करोड़ रुपए से अधिक विदेशों से आकर्षित किए गए हैं।
इसके पश्चात है, ठीक है ना, सेवा क्षेत्र का राष्ट्रीय आय में योगदान, ये तो हम पढ़ ही चुके हैं, ठीक है ना। तो ये अभी वही अब अब है अगला है निर्यात वाला, ठीक है ना। जो तीसरा, जो चौथा पॉइंट था वो था कि जो सेवा क्षेत्रक है उसका निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट में कितना योगदान रहा है। ये मैंने ऊपर हेडिंग गलत हो गई है, राष्ट्रीय आय की जगह ना होके ये निर्यात वाला होगा, ठीक है ना। आप इसको निर्यात वाला पढ़ लीजिएगा। तो हाल के वर्षों में भारत के सेवा क्षेत्रक ने निर्यातों के माध्यम से देश के लिए विदेशी मुद्रा अर्जित करने में बहुत बड़ा योगदान दिया है। आपको पता है दो प्रकार के व्यापार होता है, एक तो होता है निर्यात और एक होता है आयात, ठीक है ना। निर्यात में क्या होता है, निर्यात में आप अपने यहाँ अपने देश में माल बनाते हैं और विदेश में उस माल को भेजकर विदेशी पूंजी जुटाते हैं, विदेश से पैसा कमाते हैं, ठीक है ना। उसको बोलते हैं निर्यात, जिसमें कि आप जो आय है वो डॉलर में, पाउंड में, जिस भी देश में भेज रहे हैं उस देश की करेंसी में आपको पैसा मिलता है, उस देश की मुद्रा में आपको पैसा मिलता है। इस प्रकार से आप विदेशी मुद्रा अर्जित करते हैं। तो सेवा क्षेत्र ने जो एक्सपोर्ट है उसके माध्यम से देश के लिए विदेशी मुद्रा अर्जित करने में बहुत बड़ा योगदान दिया है। तो सेवा क्षेत्र में बहुत सारे काम होते हैं, बीपीओ होते हैं, ठीक है ना, या केपीओ होते हैं, उसके माध्यम से जो हम अपने देश से बैठे-बैठे वहाँ पर सेवा दे पा रहे हैं, ठीक है ना। तो उस तरीके से जो हमारा देश है वो काफ़ी बड़ी मुद्रा मात्रा में विदेशी मुद्रा अर्जित कर पा रहा है। तो हमारी व्यावसायिक सेवाएँ जिनमें सूचना प्रौद्योगिकी, आईटी, परामर्श सेवाएँ यानी कि कंसल्टेंसी सर्विसेज, कानूनी सेवाएँ, लीगल सर्विसेज, इन सबको सम्मिलित किया जाता है। ये सारी जो सर्विसेज हैं हमारी कैसी हो चुकी हैं, विश्व स्तर की हो चुकी हैं, ठीक है ना, वर्ल्ड लेवल की हो चुकी हैं, जिसके कारण हमको काफ़ी मात्रा में इसमें काम मिलता है और हम बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा अर्जित कर पाते हैं। एक आंकड़ा आपकी किताब में दे रखा है कि वर्ष 2009-10 में भारत ने सेवाओं के निर्यात से लगभग लगभग चार दशमलव पैंतीस लाख करोड़ रुपए कमाए हैं, ठीक है ना। इतना चार दशमलव पैंतीस लाख करोड़ रुपए अर्जित किए हैं, किस प्रकार से, सेवाओं के निर्यात से, ठीक है। तो ये चारों बिंदु हमने पढ़ लिए। अब हम जानेंगे कि जो हमने तीनों सेक्टर के बारे में पढ़ा, प्राइमरी, secondary और टर्सरी, मतलब शिक्षा, मतलब शिक्षा कह रहा हूँ, कृषि क्षेत्रक पढ़ा, फिर हमने निर्माण क्षेत्रक पढ़ा और तीसरा हमने पढ़ा सेवा क्षेत्रक। तो इन तीनों के बीच आपस में कैसा संबंध है, ठीक है ना। तो अर्थव्यवस्था के तीनों क्षेत्रों में क्या सहबंधन है, ठीक है ना, किस प्रकार से आपस में जुड़ी हुई है, तीनों एक, एक दूसरे से जुड़ी हुई है, ठीक है ना। तो इसको आपकी किताब में एक कहानी के माध्यम से समझाया गया है। कहानी किसकी है? कहानी है हरि सिंह की, ठीक है ना। तो मैंने कुछ चित्रों के माध्यम से उस कहानी को आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। अब हमारे पास बहुत ज़्यादा संसाधन तो है नहीं, जिस प्रकार से लोगों के पास सीमित संसाधन होते हैं, व्यापारियों के पास, देश के पास, उसी प्रकार से हमारे पास भी संसाधन सीमित हैं। तो मैं चाहता तो था कि आपको एक वीडियो बना के दिखाऊं, लेकिन वो संभव नहीं हो पाएगा। तो मैं आपको चित्रों के माध्यम से उस कहानी को बताता हूँ।
तो मान लीजिए एक, तो ये हम अभी पढ़ेंगे, अर्थव्यवस्था के तीनों क्षेत्र परस्पर जुड़े होते हैं, वास्तव में एक दूसरे के पूरक और परिशिष्ट होते हैं। पूरक का मतलब होता है जो एक दूसरे को पूरा करते हैं, ठीक है ना। तो आप देखेंगे कि अभी इस कहानी में कि किस प्रकार से जो तीनों क्षेत्रक हैं ये एक दूसरे को, इनकी जो सेवाएं हैं या इनकी जो एक्टिविटीज़ हैं, जो क्रियाकलाप इनमें होते हैं, वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, ठीक है ना। तो किस प्रकार से करते हैं इस कहानी से आपको समझ में आएगा। तो हरि सिंह एक किसान है, ठीक है ना, जो किस में काम कर रहा है, प्राथमिक क्षेत्र में काम कर रहा है और अपनी कृषि भूमि पर गेहूं की खेती करता है, ठीक है। तो मान लीजिए ये जो किसान है इसका नाम हरि सिंह है, ठीक है। तो हरि सिंह देख रहे हैं आप कितने अच्छी उसने फसल उगा रखी है। अब मैं मान लेता हूँ कि ये गेहूं की फसल है। तो जो ये गेहूं की फसल हुई इसकी, इस साल इसकी फसल 20 क्विंटल फसल इसके यहाँ हुई है, जिसमें से कि 10 क्विंटल फसल इसने आगे के लिए रख ली है, मतलब अपने इस्तेमाल के लिए रख ली है, और बाकी की जो 10 क्विंटल है वो इसने बाजार में बेचने के लिए अलग निकाल दी है, ठीक है ना। तो कोई भी किसान है वो कुछ मात्रा में तो खुद अपने उपभोग के लिए सामान रखता है और बाकी का सामान वो बाजार में बेचने के लिए रख देता है या बाजार में बेच देता है। जो उससे मुद्रा अर्जित होती है उससे जो बाकी की जो उसकी चीज़ें हैं ज़रूरत की वो पूरी करता है। अगली बार की खेती के लिए भी जो मुद्रा है वो कुछ मुद्रा अगली बार की खेती के लिए भी रखता है। तो हम जाना कि एक किसान है हरी सिंह, जिसको कि 20 कुंटल की फसल हुई है, जिसमें से कि 10 कुंटल उसने अपने खाने के लिए रख दिया और 10 कुंटल बाजार में बेचने के लिए अलग रख दिया है। अब जो उसके सामने समस्या आई है, जो इस बार भी आई है, जो कई सालों से आती जा रही है, वो है पानी की कमी। उसके यहाँ कई बार ऐसा होता है क्योंकि खेती बारिश पे डिपेंड करती है, बारिश अगर अच्छा मानसून होता है तो खेती अच्छी हो जाती है और मानसून ठीक नहीं होता तो खेती कई बार बर्बाद भी हो जाती है। तो उसको प्रॉब्लम है पानी की। तो पानी की समस्या को दूर करने के लिए वो चाह रहा है कि पानी को अपने खेत में सिंचाई करने के लिए एक पंप खरीद ले, ठीक है ना। एक डीजल जन, जो डीजल सेट होता है वो ले ले, डीजल सेट जो डीजल पंप सेट होता है उसको खरीदना चाहता है। अब जो ये डीजल पंप सेट है वो एक रवि मैन्युफैक्चरर्स नाम की कंपनी है जो कि उसका उत्पादन करती है, ठीक है ना। और वो इसके जो गांव है, जहाँ ये ये किसी रामपुर नाम के गांव में है, उस गांव से वो लगभग लगभग 200 किलोमीटर की दूरी पर वो कंपनी स्थित है। जो रवि मैन्युफैक्चरर की जो कंपनी है वो करीब करीब 200 किलोमीटर दूर है इस गांव रामपुर से, ठीक है। तो अब ये किस प्रकार से इसको प्राप्त करे, ठीक है। तो ये परेशान था। तो एक दोस्त इसके पास आया, उसने कहा कि भाई आप मेरे साथ चलिए एक कस्बे में, जो एक कस्बा इसके घर के पास में कस्बा है, तो वहाँ पर जा, ये, ये जाता है, वहाँ पर कई सारी दुकानें हैं, उन दुकानों में से एक दुकान मान लीजिए इंडिया हार्डवेयर स्टोर है, जहाँ पर कि जाकर अपना सामान सोचता है कि मैं पंप वहाँ से ले लेता हूँ। तो वहाँ जाता है, पंप के लिए जब बात करता है तो पता चलता है कि जो रवि मैन्युफैक्चरर जो पंप बनाता है करीमनगर में, जिसकी दुकान है, जो जिसका कारखाना है करीमनगर में, जो कि जो रामपुर था उससे 200 किलोमीटर है, तो इस कस्बे में जाकर इसको पता लगता है इंडिया हार्डवेयर स्टोर पे कि उसका जो पंप है वो दुकान पर अभी उपलब्ध नहीं है। दो घंटे में वो जो वहाँ जो करीमनगर है वहाँ से एक ट्रक चल चुका है जो कि दो घंटे में इस दुकान पर पहुँच जाएगा और उसके पास जो माल है वो आ जाएगा। ठीक है ना, जो करीब करीब पचास उसने पंप मंगा रखे हैं जो कि उसके पास दो घंटे के अंदर पहुँच जाएँगे। तो ये जो किसान है हरि सिंह, ये कहता है ठीक है, वो उतना वेट कर लेगा। उतनी देर में जब वो वेट करता है उस दौरान वो पहले चाय पीता है जाके चाय की दुकान पर, चाय की दुकान से चाय पी के फिर वो एक अपने स्कूल में जाता है, वहाँ अपनी बच्ची की स्कूल की पढ़ाई की बात करता है। उसके पश्चात वो एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में जाकर किसी एक बच्चे के लिए दवाई लेता है। ठीक है ना। तो आप देख पा रहे हैं कि किसान आया हुआ है जो कि प्राथमिक क्षेत्र में काम करता है, फिर वो एक जो seva kshtrak है उसकी मदद लेता है। ठीक है ना, seva kshtrak का ही काम है। जो दुकानदार है वो सेवा ही तो दे रहा है उसको, उसको सामान प्रोवाइड करा रहा है। ठीक है ना। और इसके पश्चात फिर वो चाय वाले से चाय पीता है, फिर यहाँ जो स्वास्थ्य केंद्र है उसमें आ रहा है। इसी प्रकार से जो एक स्वा एक सेवा का और जरिया है जो स्कूल है वहाँ पर जा रहा है, बच्चे की पढ़ाई की बात कर रहा है। ठीक है ना। तो इसने ये सारे काम किए। इसके पश्चात फिर वो लौट के फिर जो दुकान थी उस पर वापस आता है और तब तक जो ट्रक से माल वहाँ पर पहुँच चुका होता है। ट्रक से माल पहुँच गया होता है। जो ट्रक होता है, ट्रक में ना केवल इंडिया हार्डवेयर स्टोर का माल आ रहा होता है, बल्कि बगल में एक दुकान और है जो कि कुछ और पुर्जे वुर्जे बनाता है, ट्रैक्टरों के ट्रैक्टरों के पुर्जे रखता है अपने पास, ट्रैक्टरों की मरम्मत की दुकान है, उसके लिए भी सामान आ रहा होता है उसी ट्रक में। ठीक है ना। तो ये जो ट्रक है ये क्या है, ये भी परिवहन सेवाओं का उदाहरण है। ठीक है ना। तो परिवहन सेवा के माध्यम से जो रवि मैन्युफैक्चरर्स है उसके वहाँ से जो रवि ब्रांड के जो डीजल पंप सेट हैं वो इंडिया हार्डवेयर स्टोर में पहुँच गए हैं पचास पीस। ठीक है ना। तो अब क्या है, जब ये ट्रक वाला उसको माल देता है तो जो इंडिया हार्डवेयर स्टोर वाला है वो एक लाख रुपए का चेक उसको दे देता है, एक लाख का चेक उसको देता है। अब चेक क्यों देता है, क्योंकि कैश देने में थोड़ा कैश सुरक्षित नहीं होता है, तो इसलिए वो चेक का सहारा ले रहा है। तो चेक क्या है, चेक एक सेवा का रूप है। ठीक है ना। जो बैंक बैंकिंग सेवा है उसका एक प्रकार है। बैंक अपने ग्राहकों को सेवा देता है कि वो जो पैसे का लेन देन है वो चेक के माध्यम से भी कर सकते हैं। तो एक लाख रुपए का चेक जो वो दुकानदार है वो उसको ट्रक वाले को दे देता है और ट्रक वाला वो जो पैसा है वो ले जाकर जो रवि मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको दे देगा। और इस प्रकार से देने के बाद जो अपना हरी सिंह है, हरी सिंह को उसका जो डीजल पंप सेट है वो मिल जाता है। और हरी सिंह जब उससे बात करता है दुकानदार से तो उसको पता चलता है कि मानसून में जो गड़बड़ी हो रही है, मानसून कम ज़्यादा हो जा रहा है, उसकी वजह से आजकल जो पंप, जो डीजल पंप सेट है उसकी बिक्री काफ़ी बढ़ गई है, ठीक है ना। क्योंकि सारे किसान अपने खेतों में सिंचाई का कुछ ना कुछ एक स्थायी प्रबंध करना चाहते हैं, तो उसके लिए वो लोग डीजल पंप सेट काफ़ी बड़ी मात्रा में ले रहे हैं। तो अब कुल मिला के इसकी ट्रांजैक्शन तो पूरी हो गई, इसने अपना पंप सेट ले लिया। तो आपने देखा कि जो प्राथमिक क्षेत्रक है उसका जो हरी सिंह है वो आता है यहाँ पर, और किस प्रकार से जो विनिर्माण जो secondary sector है उसकी जो कंपनी है रवि मैन्युफैक्चरर, उसका बनाया हुआ जो वस्तु है उसको खरीदता है और अपने प्राथमिक क्षेत्र में उसको उपयोग में लाता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से जो इनका आपस का बंधन है और उसको प्रदान करने में बीच में ट्रक वाले की भूमिका भी आई, ठीक है ना। ट्रक वाले ने अपना जो माल है उसको सप्लाई किया, वहाँ तक लेके आया माल को, ठीक है ना। माल का जो परिवहन है वो उसके माध्यम से किया गया। तो ये सारे सेक्टर्स एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, ठीक है ना। इसी बीच में जब ये ट्रक वाला लौट के जाएगा तो इसमें से कुछ सब्जी वगैरह या कुछ और भी माल वापस लेके जाता है करीमनगर की तरफ को, ठीक है ना। तो इस प्रकार से तो जो अब जो सब्जी वाला है, अब जो ट्रक वाला है, ट्रक वाले को सब्जी वाले, ट्रक वाला सब्जी वाले से पैसे लेगा और वो जो फिर सब्जी वहाँ से करीमनगर लेके जाएगा तो जिस दुकानदार को देगा तो वो पैसे उसको दे देगा, ठीक है। और कुछ पैसा जो ट्रक वाला है उसकी मजदूरी के जो रवि मैन्युफैक्चरर्स है उसको देगा, ठीक है। तो वो उस पैसे के माध्यम से फिर जाकर अपने घर के लिए अनाज खरीदेगा। अनाज किसने बना रखा है? हरी सिंह ने, जो कि प्राथमिक क्षेत्र का एक कर्मचारी है या एक काम करने वाला है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये जो सारे क्षेत्रक हैं ये एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। क्योंकि जो जितने भी सेक्टर वाले हैं सबके सब खाना किस किसके माध्यम से खाएंगे? प्राथमिक क्षेत्रक से। और जितने भी जो सारे क्षेत्रक वाले हैं, सारे क्षेत्रक जितने भी सेक्टर्स हैं उनके जो काम करने वाले हैं वो सब के सब जो वस्तुएं हैं वो किसकी बनाई हुई यूज़ करेंगे? secondary sector की। और सबके सब सेवाएं किससे लेंगे? तीसरे सेक्टर से, जो कि tertiary sector है या seva kshtrak है, service sector है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये तीनों जो क्षेत्रक हैं इनमें बहुत एक गठबंधन होता है और पूरी अर्थव्यवस्था आंतरिक रूप से जुड़ी हुई होती है इन तीनों क्षेत्रकों के आपस के संबंधन के माध्यम से। तो मैं, मुझे लगता है शायद आपको ये कहानी समझ में आई होगी। अगर ये कहानी आप समझ में समझ में ले आएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो तीनों सेक्टर्स हैं ये कैसे एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं।
अगर हरि सिंह जो कि प्राथमिक क्षेत्र में काम करता है, उसको अगर ये जो रवि मैन्युफैक्चरर्स है जो कि secondary sector का एक निर्माता है, विनिर्माता है, अगर वो पंप नहीं बनाएगा तो हरि सिंह को सिंचाई की सही जो सेवा है वो नहीं मिल पाएगी। सिंचाई से, सिंचाई के माध्यम से वो अपना जो उत्पादन है वो बढ़ा नहीं पाएगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और जो रवि मैन्युफैक्चरर्स है वो भी डिपेंड करता है उस ट्रक वाली जो ट्रांसपोर्ट की सर्विस है, जो परिवहन की सर्विस है, उसके ऊपर डिपेंड करता है अपनी जो बनाई हुई वस्तु है उसके वितरण के लिए, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो सेक्टर्स हैं, जो क्षेत्रक हैं, वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, बंधन में हैं, ठीक है। आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में अब चीज़ें आ गई होंगी। तो इस पार्ट, ये पार्ट अभी यहीं समाप्त होता है। जो अगला पार्ट है उसको हम अगले वीडियो में प्रारंभ करेंगे। तब तक के लिए आप हमारा व्हाट्सएप नंबर ले सकते हैं seven eight nine five eight six zero seven five seven. तो आपको कोई भी इस पाठ से संबंधित समस्या होती है, विषय से संबंधित कोई समस्या होती है, कोई चीज़ आप पढ़ रहे हैं जो कि नई चीज़ है जो कि शायद मुझे भी नहीं पता हो, तो आप मुझे भी बता सकते हैं। तो सारी चीज़ें आप व्हाट्सएप में हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर हमारा है seven eight nine five eight six zero seven five seven. और साथ साथ आप लोगों से फिर एक बार अनुरोध है कि आप लोग अपने दोस्तों, अपने परिचितों, ऐसे लोग जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हों, उनके साथ हमारे वीडियोस को, हमारे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि अधिक से अधिक जो लोग हैं वो हमारी इस पहल का लाभ ले सकें। धन्यवाद।